Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं फिर आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आई हूँ, जो है हेयर कलर। तो चलिए फ्रेंड, कलर करके देखते हैं। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको कलर करके दिखाऊंगी और ये क्या चीज़ है, इसे क्या करना है, किस तरह की चीज़ प्रोडक्ट है, ये टोटल चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। और बालों को कलर करके दिखाऊंगी, कलर को धो करके दिखाऊंगी और क्या है, कैसे लगाना है, इसे मैं टोटल चीज़ आपको मेंशन करूंगी इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड, सबसे पहले ये निशा मेहंदी है। ये मेहंदी ये Burgundy Colour का है फ्रेंड्स। इसको कलर करने के लिए हमें आधे घंटे की ज़रूरत होती है। और हालांकि फ्रेंड्स, इसमें थोड़ी बहुत केमिकल होती है, इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बस हमें इसे आधे घंटे लगा के फिर हमें उतार लेना है। इसको लगाने से पहले फ्रेंड्स आपको पैच टेस्ट ज़रूर ले लेना है, क्योंकि पैच टेस्ट अगर हम कर लेते हैं तो हमें इस बात का डर नहीं रहता है कि मेरे पे रिएक्शन करेगा या फिर सूट करेगा। तो फ्रेंड्स, पैच टेस्ट हमें करना है। इसका पैच टेस्ट आप कान के पीछे इसे लगा के देख सकते हैं। और लगाने के बाद फ्रेंड्स, इसे आधे घंटे के लिए आप बालों पे अप्लाई करके छोड़ दीजिए। लेकिन हाँ, इसको बालों पे आपको बाल को पहले वॉश कर लेना है। इसे लगाने के पहले आपको बालों को वॉश कर लेना है अच्छी तरह से शैम्पू से। फिर उसके बाद बाल को सूखने के बाद इसको अप्लाई करना है। अब अप्लाई करने के बाद फ्रेंड, इसको फिर से फिर से कितने दिनों के लिए छोड़ना है, तो फ्रेंड्स ये पंद्रह दिन तक आपके बालों पे टिका रहेगा। पंद्रह दिन के बाद इसे आप Burgundy करना चाहो तो आप फिर से इसे Burgundy Colour कर सकते हो। इसी तरह से घोल करके इस पैकेट का इस पैकेट की कीमत है फ्रेंड दस रुपये। दस रुपये में आपको ये मिल जाएगा। तो इस तरह से हमें घोल लेना है। घोलने के बाद फ्रेंड्स इसे मैं बाल पे अप्लाई करके आपको दिखाऊंगी। मैं जस्ट अभी अभी अप्लाई करके भी दिखाऊंगी आपको। तो फ्रेंड्स, इस तरह से घोलने के बाद इसी ब्रश से हमें अप्लाई भी करना है। चलिए तो आज मैं अप्लाई करके आपको दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स, एक ज़रूरी बात, अगर आप इसको लगा रहे हैं बालों पे तो फ्रेंड्स अगर आपका अगर आपके बाल लंबे हैं तो आपको बालों के लेंथ के अनुसार लगाना है। यहाँ पर मैं जेंट्स के बालों को कलर करूँगी, इसलिए मैं थोड़ी कलर ले रही हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, इसको कलर करने के बाद जैसा कि आप देख पा रहे होंगे फ़ोटो में, बिल्कुल Burgundy Colour हो जाएगा। अब Burgundy Colour ये दस दिन पंद्रह दिन तक चलेगा हमारे बालों पे। फिर उसके बाद हमें बालों को अप्लाई कर लेना है फिर इसी तरह से। तो फ्रेंड, यहाँ पर मैं बालों में अब अप्लाई करने वाली हूँ, कलर को कर रही हूँ। यहाँ पे आपको बाल गंदा दिख रहा होगा फ्रेंड, गंदा नहीं है, इनके बालों में डेंड्रफ हो गया है। ये डेंड्रफ है फ्रेंड, बाल को इन्होंने वॉश किया हुआ है। ये डेंड्रफ के कारण आपको बाल गंदा दिख रहा है, ये गंदा नहीं है। तो फ्रेंड, इस तरह से आपको पूरे बालों में अप्लाई कर लेना है। आप चाहो तो दूसरी बद, दूसरी ब्रश भी ले सकते हैं, या फिर आप बालों में हाथ से भी लगा सकते हैं। और इसको लगाने के बाद फ्रेंड अगर आप चाहें तो बालों को कवर भी कर सकते हैं, किसी पॉलीथीन से कवर कर लीजिए, और या फिर आप चाहो तो इस तरह भी आप छोड़ सकते हैं। तो इसमें मैं आपको कलर करके दिखा रही हूँ। इसी तरह से जिस तरह से मैं यहाँ कलर कर रही हूँ फ्रेंड, इसी तरह से आपको अप्लाई कर लेना है पूरे बाल पे। इनके बाल में अभी डेंड्रफ है, इसी कारण बाल आपको गंदा दिख रहा होगा। बाल गंदा है नहीं, इन्होंने लगाने के पहले वॉश कर लिया है। तो फ्रेंड इस तरह से आपको पूरे बाल में लगा लेना है। और ये जो कलर है फ्रेंड, ये हमारे बालों पे 10 से 15 दिन के लिए रहता है। और हमारे कमेंट में हमारी बहनें लिखती हैं, हमारे भाई लोग लिखते हैं क्या कि लगाने के पहले वॉश करना है। जी हाँ फ्रेंड, बालों को पहले अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए, फिर बाल को सुखा लीजिए, उसके बाद हमें ये कलर अप्लाई करना है। ये जो कलर है फ्रेंड्स, ये मेहंदी है। ये जिस तरह से निशा का ब्लैक मेहंदी होता है ना, उसी तरह से ये Burgundy Colour है फ्रेंड। इसको कलर कीजिएगा तो आपके बालों को ये रेड करेगा, Burgundy Colour करेगा, जस्ट लाइक चुकंदर की तरह। फ्रेंड अगर आप मेरे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताएं कि आपका ये वीडियो कैसा लगा, और कमेंट में हमें साथ ही साथ ये भी लिखा कीजिए कि आपको किस किस वीडियो की ज़रूरत है, तभी तो हमें पता चलेगा कि आप लोगों की ज़रूरत क्या है। तो फ्रेंड इस तरह से पूरे बालों को अप्लाई कर लेना है। और अगर आपके बालों के, अगर आपके चमड़े पे ये गिर जाता है कलर फ्रेंड, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी कॉटन की मदद से उसे पानी से वॉश कर सकते हो, या फिर आप लगाने के पहले जैसे नेक हुआ, आपका गर्दन हुआ, फिर आपका फॉरहेड हुआ, आगे का माथा का साइड हुआ, वहाँ पे आप थोड़ा सा वैसलीन लेकर के अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद आपका कलर कहीं भी गिरेगा तो पकड़ेगा नहीं। जस्ट आपको इसी तरह से कंघी की मदद से आपको बाल को मिला लेना है अच्छी तरह से। इसको लगाने के आप आधे घंटे छोड़ दीजिए। उसके बाद बालों को वॉश करना है। मैं इस वीडियो में वॉश करके भी दिखा रही हूँ फ्रेंड, तो आप मेरे उस वीडियो को भी वहाँ तक जाइएगा फ्रेंड, लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा। हमारे बहन ही लोग थोड़ा देख के छोड़ देती हैं, थोड़ा देख के नहीं छोड़ना है फ्रेंड, पूरा देखिए कैसे धोना धो।
तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैं सिंपल शैम्पू से साफ करना है आपको बाल को। ये देखिए आपको इसी तरह से धो लेना है। देखिए जिस तरह से धोया जा रहा है, आप देख रहे हैं वीडियो में। देखिए आपको बिल्कुल इसी तरह से धोना है फ्रेंड। यहाँ पर मैं सनसिल्क शैम्पू ले रही हूँ, जैसा कि आप दिखा दी हूँ मैं आपको, मैं आपको दिखा चुकी हूँ। देखिए इसी तरह से कोई भी शैम्पू लेना है, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ सनसिल्क ही होना चाहिए। क्लिनिक प्लस भी आप ले लीजिए, कोई सा शैम्पू ले लीजिए, और आपको इसी तरह से धोना है। और फिर आप देखिएगा कि आपका बाल बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा।